और बीजेपी ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स इस वक्त उतारे हैं। और मैंने चोरी करने के बाद वो सारा दान मंदिर में दे दिया, तो वो चोर तो नहीं, चोर ही रहेगा। काम कंटिन्यूसली चल रहे हैं और इस इलेक्शन जीतने के बाद मोदी और भी अच्छी तरीके से काम होगा।
नमस्कार, मेरा नाम है तनिष और आप सब देख रहे हैं saugandh tv. आपका क्या नाम है सर?
संदीप।
अच्छा, तो जैसा कि आप क्या लगता है आपको कि कौन जीतेगा, बीजेपी या आम आदमी पार्टी?
बीजेपी।
और आपको ऐसा क्यों लगता है?
क्योंकि आम आदमी पार्टी का जो गठबंधन कांग्रेस के साथ हुआ है उससे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ेगा।
तो जैसा कि आपको पता है कि वो कह रहे हैं कि 400 के पार निकल जाएंगे और जो विपक्ष है वो कह रहे हैं कि नहीं, वो आराम से 500 भी कर जाएंगे। तो इसके बारे में क्या?
देखिए, ऐसा है, बीजेपी का जो टैली है वो पिछली बार से काफ़ी इम्प्रूव होगी, क्योंकि टारगेट्स अगर सेट किया हुआ है तो वो सबके माइंड में फोकस है कि हमें एनडीए का टारगेट है वो 400 प्लस का। बीजेपी वुड बी 375 जो उन्होंने टारगेट सेट किया है, but I am quite sure कि बीजेपी इस वक्त 340 350 पे कंफर्टेबली ले जाएगी।
आपको ऐसा क्यों लगता है कि बीजेपी लेके जाएगी और आम आदमी पार्टी कुछ नहीं कर पाएगी इस बार?
आम आदमी पार्टी का ये है कि थोड़ा ये इम्पैक्ट पड़ा है, जो भी इन्होंने बीजेपी ने ईडी का जो जैसे किया है उसके हिसाब से इम्पैक्ट पड़ा है। बाकी जो इनका गठजोड़ हुआ है कांग्रेस के साथ वो इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा डालेगा। और बीजेपी ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स इस वक्त उतारे हैं दिल्ली के अंदर, जहाँ तक कि बांसुरी स्वराज हो गई, वो काफ़ी इम्पैक्ट करेगा।
अच्छा, तो अब जैसे कि, कि आप देख सकते हो कि केजरीवाल बोलते हैं कि हमने बहुत कुछ दिया आम जनता को, फ्री इलेक्ट्रिसिटी कर दिया, बहुत कुछ कर दिया, और जहाँ की जहाँ बात बीजेपी की करते हैं उन्होंने कुछ करा ही नहीं गरीब बंदों के लिए। तो उसके बारे में आप कुछ कहना चाहोगे?
जहाँ तक दिल्ली का सवाल है, बीजेपी को अभी मौका नहीं मिला है। केजरीवाल ने डेफिनेटली दिल्ली के अंदर जो उस लेवल के हैं लोग, उन उन लोगों के लिए काफ़ी किया है। लेकिन बीइंग my self, अगर मैं मीडियम इनकम ग्रुप से हूँ तो मुझे इलेक्ट्रिसिटी का इतना फ़ायदा नहीं मिलता है, क्योंकि 200 यूनिट मेरा हमेशा क्रॉस ही होता है, तो मेरे को तो फुल पेमेंट करना ही पड़ता है।
मोदी जी बोलते हैं कि हमने गरीब बंदों को बहुत पैसे दिए घर बनाने के लिए, हमने इतने सारे अब तक घर बनवा दिया है, और जाके बात करें और देखा जाए तो उन्होंने कुछ करा ही नहीं है ऐसा।
नहीं, ये नहीं है, उन्होंने काफ़ी कुछ किया है। बीजेपी ने डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर में, जहाँ तक हाउसिंग का है लोगों का, और सबसे मेन मुद्दा तो बीजेपी ने जो तीन काम बहुत अच्छे किए हुए हैं, जो कि आर्टिकल 375 का है, आपका राम मंदिर का है, इससे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ेगा। जो राम मंदिर इतने सालों से पेंडिंग पड़ा हुआ था और जानबूझ के बाकी गवर्नमेंट्स नहीं कर रही थी क्योंकि वो वोट बैंक अच्छा था, लेकिन वंस एंड फॉर ऑल ये ख़त्म करने के बाद अगर इस बार बीजेपी को उसका मिलेगा, लेकिन अगले इलेक्शंस में इसका कोई इम्पैक्ट नहीं रहेगा। और बाकी ये बहुत अच्छा चीज़ बीजेपी ने करी है।
आप देख सकते हैं कि जैसे जो केजरीवाल है वो जेल के अंदर बैठे हुए हैं और लोग बोलते हैं कि उन्होंने बहुत सारे घोटाले करे हुए हैं, और कोई कोई बोलते हैं नहीं उनको फंसाया गया है क्योंकि अब इलेक्शंस आ चुके हैं और वो जीत ना पाए।
देखिए, घोटाला तो हुआ है, लेकिन मैं ये कहूँ कि केजरीवाल का पर्सनल कुछ इसमें इन्वॉल्वमेंट है तो ये बात गलत होगी, क्योंकि जो मनी ट्रेल है वो तो हुआ है, लेकिन आप, मैं एक उसमें कहूँ कि कोई आदमी कहे कि मैंने चोरी करी है और मैंने चोरी करने के बाद वो सारा दान मंदिर में दे दिया तो वो चोर तो नहीं, चोर ही रहेगा। तो इसलिए मनी ट्रेलिंग हुई है। जो पैसा मिला है लिकर स्कैम से वो गोवा चुनाव में खर्च हुआ है, पंजाब चुनाव में खर्च हुआ है, लेकिन पर्सनली केजरीवाल के ऊपर कोई वो गलत है।
बात करें केजरीवाल की तो वो बोलते हैं कि जितना भी हम लोगों से टैक्स ले रहे हैं वो हम सब मतलब गरीब लोगों के ऊपर वो खर्च कर रहे हैं। और जहाँ बात करें कि मोदी की, मोदी मतलब लेता जा रहा है और अपने पास रखता जा रहा है और वो कुछ कर नहीं रहा गरीब बंदों के लिए।
नहीं, वो दोनों सेम चीज़ गवर्नमेंट है। अगर मोदी ले रहे हैं, टैक्स ले रहे हैं तो वो भी खर्च हो रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर। अगर केजरीवाल ने लिया तो केजरीवाल ने भी उसको इलेक्ट्रिसिटी हो गया या जल बोर्ड हो गया या बाकी कुछ हो गया, फ्री बस राइड्स हो गई फीमेल्स के लिए, ऐसा कुछ भी नहीं कि मोदी जी लेने के बाद अपने पास रख रहे हैं, ये चीज़ गलत है।
कहते हैं कि मोदी जी बस एक दो काम करके दिखा देते हैं कि हमने बहुत कुछ कर दिया है, और केजरीवाल मतलब इतना सब कुछ करके दिखा रहे हैं और बोल रहे हैं कि हमने इतना कुछ कर दिया है और बहुत कुछ कर रहे हैं गरीब बंदों के लिए, आम जनता के लिए भी बहुत कुछ करते जा रहे हैं। बट जहाँ बात हुई मोदी जी की तो वो अब कुछ कर नहीं रही, बंद कर दिया उन्होंने काम।
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, कहाँ, कहाँ, काम कंटिन्यूसली चल रहे हैं और इस इलेक्शन जीतने के बाद मोदी और भी अच्छी तरीके से काम होगा।
इसी के साथ हम विदा लेते हैं और आगे की खबरों के जानने के लिए आप सब देखते रहिए saugandh tv.
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।